हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे और थोड़े और अच्छे से तैयारी करने की ज़रूरत है, क्योंकि आ गया है उत्तर प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से नया notification. इसका आप लोग डेट देख सकते हैं तीन तीन दो हज़ार तीन और ये एडवर्टाइज सॉरी तेईस और ये एडवर्टाइजमेंट नंबर आप लोग यहाँ पे आसानी से देख पा रहे होंगे। बात करते हैं इसकी लास्ट डेट और इसकी एप्लीकेशन ऑनलाइन फॉर्म की, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इसका जो एप्लीकेशन ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो तीन तीन दो हज़ार तेईस से स्टार्ट हो रहा है, जो कि लास्ट डेट आपका तीन चार दो हज़ार तेईस यानी तकरीबन एक मंथ का आप लोग को समय दिया जाएगा। यहाँ वहीं आप, आप पेमेंट इतना तक कर सकते हैं और ऑनलाइन फाइनल सबमिशन भी आप इतना तक छः चार दो हज़ार तेईस तक कर सकते हैं। बात इसमें इम्पोर्टेंट पॉइंट की कर लेते हैं, तो इसमें हम आपको सारी चीज़ें इम्पोर्टेंट बता देते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं एप्लीकेशन फ़ी वगैरह के बारे में ऑनलाइन माध्यम से आप अगर आ, मतलब अनरिजर्व्ड हैं या ई डब्ल्यू एस हैं या फिर other backward classes O B C हैं तो आपको हंड्रेड रुपया लगाया जाएगा, प्लस में पच्चीस रुपया और चार्जेस हैं, जो कि टोटल एक सौ पच्चीस रुपये आपको पेड करना पड़ेगा, ठीक है। वहीं बात करें शेड्यूल कास्ट एस सी और एस टी की, तो उनको चालीस रुपया प्लस पच्चीस रुपया पैंसठ रुपया। इसी प्रकार से पी डब्ल्यू डी के लिए भी कोई फ़ी नहीं रखा गया है, मात्र उसका ऑनलाइन प्रोसेसिंग फ़ी पच्चीस रुपया रखा गया है और एक्स सर्विसमैन के लिए चालीस रुपया एग्ज़ाम फ़ी रखा गया है और ऑनलाइन प्रोसेसिंग पच्चीस रुपया, जो कि तो तकरीबन पैंसठ रुपया होता है। और बात करें यहाँ पे आ, कुछ इंट्रैक्शन वगैरह की, यहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि यूज़र इंट्रैक्शन पढ़ें, फिर भी एडवर्टाइजमेंट को पढ़ें और फिर अप्लाई करें। अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई पहले रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। यहाँ पे सारे चीज़ सेकंड स्टेज और थर्ड स्टेज में, सेकंड में पेमेंट करना पड़ेगा और थर्ड में आपको फाइनल सबमिशन। ये छोटी-छोटी जानकारियाँ हैं, इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं, मैं मुख्य पॉइंटों पे डिस्कस कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये हो गए। अब यहाँ पे देख लेते हैं, यहाँ पे कुछ रिजर्वेशन क्राइटेरिया दिया गया है, तो आप यू उत्तर प्रदेश के S C S T O B C हैं तो आपको रिजर्वेशन का फ़ायदा मिलेगा। बाकी बात अदर अदर स्टेट वालों के लिए यहाँ पे कोई फ़ायदा नहीं है, वो आप जनरल में काउंट किए जाएंगे, तो जनरल की तरह से आपको कट ऑफ पार करना पड़ेगा। बाकी बात और इसमें इम्पोर्टेंट देख लेते हैं, आ, इसके कौन-कौन से कैंडिडेट भर सकते हैं, आ, वो भी देख लेते हैं। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की अगर बात की जाए तो यहाँ पे bachelor degree passing of recognized university up to last date ठीक है। तो यहाँ पे जितने भी लास्ट डेट डेट दे रखे हैं जो कि तीन चार दो हज़ार तेईस, उस तक आपका बैचलर डिग्री अंक प्रमाण पत्र आपके पास होना ज़रूरी है, यानी पास होना, सर्टिफिकेट होना ज़रूरी है, ठीक है। अगर उससे पहले नहीं पास करते हैं तो आप नहीं भर भरिएगा, ठीक है। बाकी बात यहाँ पे क्वालिफिकेशन और डिटेल्स दे रखा है, कौन कौन से पोस्ट के लिए क्या क्वालिफिकेशंस हैं। कुछ स्पेशल पोस्ट है ये लोग, ये सभी तो स्पेशल पोस्ट के लिए। बाकी बात जनरल जो भी आपको ग्रेजुएशन में है उसे आप भर सकते हैं। बाकी बात यहाँ पे कुछ स्पेशल पोस्ट है, इसके लिए अलग से क्वालिफिकेशन मांगा गया है, जैसे कि लेबर कमिश्नर के लिए अलग से post graduate in economics, sociology, commerce वाले, लॉ वाले, labour relation, labour welfare, labour law, social work, इन सभी में आपका पास अगर डिग्री है तो आप आसानी से इसे भर पाएंगे। इसी प्रकार से असिस्टेंट कंट्रोलर लीगल मेजरमेंट के ग्रेड टू, इसके लिए भी कुछ स्पेशल स्पेशल क्वालिफिकेशन मांगा गया है। कुछ और भी पोस्टें हैं जैसे लॉ ऑफिसर हो गया, टेक्निकल असिस्टेंट हो गया, जियोलॉजी, टेक्निकल असिस्टेंट जियोफिजिक्स, इसी तरह से टैक्स असिस्ट असिस्टमेंट ऑफिसर, ठीक है। तो इन लोगों के लिए स्पेशल डिग्रियां हैं। बाकी बात आप कोई भी डिग्री वाले इसे अप्लाई कर सकते हैं, जैसे आर्ट, साइंस, कॉमर्स वाले। कुछ पोस्टों में फिजिकल फिजिकल स्टैंडर्ड भी रखा गया है, यानी आपको पीटी भी पास करना पड़ेगा, जैसे कि यहाँ पे हाइट वगैरह, चेस्ट वगैरह, ठीक है। महिलाओं के लिए चेस्ट तो होता नहीं है, यहाँ पे पुरुषों के लिए हाइट और चेस्ट का यहाँ पे आपको दे रखा है, मेंशन कर रखा है, ठीक है। और यहाँ पे और बात करें तो post of district commandant home guards, उसके लिए भी आपको पीटी मतलब फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट पास करना पड़ेगा, जो कि यहाँ पे उसका हाइट वगैरह दे रखा है। तो हमने बताया कुछ यहाँ पे जेल के लिए भी दे रखा है, और भी यहाँ पे कुछ पोस्टों के लिए यहाँ पे हाइट मेंशन कर रखा है, तो आप लोग अपना अपना हिसाब से देख लीजिएगा। बाकी बात जनरल के लिए कोई दिक्कत नहीं है, आप आसानी से इसे आप भर पाएंगे। एज लिमिट की बात अगर देखा जाए तो आपको एक जुलाई 2023 इक्कीस ईयर होना ज़रूरी है। अपर एज लिमिट चालीस ईयर है। बाकी बात इसमें कुछ छूट दिया जाएगा अगर आप उत्तर प्रदेश के निवासी हैं और शेड्यूल कास्ट और एसटी कास्ट के अंतर्गत आते हैं, ओबीसी के अंतर्गत आते हैं, तो आपको उसका बेनिफिट दिया जाएगा, ठीक है। इसमें और इम्पोर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं कि आपको ऑनलाइन मोड से पेमेंट करना है। इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन देख लेते हैं।
इसमें आ, सारे कुछ वही सब बताया जा रहा है। यहाँ पे जनरल इंट्रैक्शन हो गया। यहाँ पे फ़ोटो को देख सकते हैं, फ़ोटो का कुछ डाटा मेंशन कर रखा है, तो आप अपने अपने अनुसार यहाँ पे देख लीजिएगा। यहाँ पे फ़ोटो का कुछ क्राइटेरिया जो है फॉलो करना पड़ेगा आपको, और कि कितना के बी से कितना के बी के बीच में होना ज़रूरी है, और सिग्नेचर का भी, ठीक है। तो वो ध्यान में रखेंगे। वैसे आप लोग भर रहे होंगे तो ये सब तो आपको पता ही होगा। बेसिकली जानकारी देना था कि इसका फॉर्म आ गया है, तो आप अपना अपना तैयारी करें। यहाँ पे कुछ सिलेबस वगैरह भी दे रखा है तो उसे भी देख लेते हैं। प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन का ये सिलेबस दे रखा है, यहाँ पे कंपलसरी सब्जेक्ट दे रखा है, तो आप लोग अपना अपना आसानी से मेंस का सिलेबस है तो देख सकते हैं, ठीक है। मैं इसका लिंक दे दूंगा, आप चाहें तो वहाँ से भी इसे आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। ये छोटी सी अपडेट थी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, धन्यवाद।